Hello and good morning everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel StudyGlows पर। मैं हूं डॉक्टर मोनिका और आज हम 18 जुलाई से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उन पर डिस्कशन करने वाले हैं और क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट होते हैं साथ में वो भी मैं आपको बताऊंगी। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको क्विज अवेलेबल हो जाएगी और इस लेक्चर की pdf भी आपको यहाँ मिल जाएगी। ये आपके लिए आज का मोटिवेशनल कोट है। याद रखो, अच्छे वक्त को देखने के लिए बुरे वक्त को झेलना भी पड़ता है। इसी मोटिवेशनल कोट के साथ में हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। फर्स्ट क्वेश्चन है, Who has become the new Chief Secretary of Himachal Pradesh? Himachal Pradesh के नए मुख्य सचिव कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं रामदास धीमान बन गए हैं। ए इसका करेक्ट आंसर है। डिटेल से बात करें तो हिमाचल प्रदेश सरकार ने अतिरिक्त मुख्य सचिव ऊर्जा एवं उद्योग आर डी धीमान को हिमाचल प्रदेश का नया मुख्य सचिव नियुक्त किया है और राम सुभग सिंह को मुख्य सचिव के पद से हटाकर प्रदेश सरकार में प्रधान सलाहकार मतलब प्रशासनिक सुधार बनाया गया है। और इसके अलावा आईएएस अफसर निशा सिंह और संजय गुप्ता को भी प्रधान सलाहकार नियुक्त किया गया है। चलिए टॉप फाइव नेशनल अपॉइंटमेंट्स को हम रिवाइज कर लेते हैं। India's first national maritime security coordinator, तो ये बने हैं G Ashok Kumar. New president of Institute of Chartered Accountants of India, तो ये है Debashish Mitra. New chairman of Staff Selection Commissioner, तो ये बने हैं S Kishore. The new chairman of the pharmaceutical company Pfizer India, तो ये बने हैं Pradeep Shah. The new director of Vikram Sarabhai Space Centre, तो ये बने हैं doctor Unni Krishnan Nair. Second number question है, What has the renamed as Railway Transforming University Gujarat? Railway Transforming University Gujarat का नाम बदलकर नया नाम क्या कर दिया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा गति शक्ति यूनिवर्सिटी कर दिया गया है। बीस का करेक्ट आंसर होगा। गुजरात के वडोदरा में स्थित रेलवे यूनिवर्सिटी को केंद्रीय मंत्रिमंडल के द्वारा सेंट्रल यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया गया है और अब रेलवे यूनिवर्सिटी का नाम बदलकर गति शक्ति यूनिवर्सिटी कर दिया गया है। और अनुराग ठाकुर ने कहा है कि केंद्रीय मंत्रिमंडल ने गति शक्ति जो यूनिवर्सिटी है इसकी स्थापना के लिए सेंट्रल यूनिवर्सिटीज एक्ट 2009 में संशोधन करने के लिए सेंट्रल यूनिवर्सिटीज बिल 2022 नामक एक बिल संसद में पेश करने को अपनी मंजूरी इन्होंने दे दी है। वर्तमान के अंदर transportation technology में, BSc transport management courses में बीबीए और रेलवे सिस्टम इंजीनियरिंग और इंटीग्रेशन में एमएससी ये करवाता है। टॉप फाइव नेम्स चेंज्ड की हम बात करें तो Navi Mumbai airport has been renamed as, जो नावी मुंबई एयरपोर्ट है इसका जो नया नाम है ये डीबी पाटिल इंटरनेशनल एयरपोर्ट कर दिया गया है। जो ओस्मानाबाद सिटी है of Maharashtra has been renamed, तो इसका जो नाम है ये धाराशिव कर दिया गया है। What has the central government change the name of Babai Madhya Pradesh to a new name, तो इसका जो नाम है ये माखन नगर कर दिया गया है। The central government has change the name of Mian ka Bada railway station in Rajasthan to a new name, तो इसका नया नाम कर दिया गया है Mahesh Nagar Haat. The central government has change the name of Nehru museum to the new name, तो इसका नया नाम कर दिया गया है prime minister's museum. Third number question है, where will India's first e waste eco park be set up to tackle pollution? प्रदूषण से निपटने के लिए भारत का पहला ई वेस्ट इको पार्क कहां पर बनाया जाएगा? तो ये बनाया जाएगा न्यू दिल्ली के अंदर। ए इसका करेक्ट आंसर है। ई कचरा इको पार्क के विकास पर चर्चा के लिए दिल्ली के पर्यावरण मंत्री गोपाल राय ने पर्यावरण विभाग और दिल्ली प्रदूषण नियंत्रण समिति के प्रतिनिधियों के साथ एक संयुक्त समीक्षा बैठक बुलाई है। और राय के अनुसार दिल्ली के पड़ोस होलाम्बी कला में भारत का पहला ई कचरा इको पार्क बनाने के लिए लगभग 21 एकड़ जमीन का उपयोग किया जाएगा। Delhi state industrial and infrastructure development corporation, जो कि परियोजना की कार्यान्वयन एजेंसी है, इसका जो गठन है ये 11 सदस्यीय संचालन समूह के हिस्से के रूप में किया गया था। और दिल्ली में बनाए गए ई कचरे का सिर्फ 5% ही पर्याप्त रूप से पुनर्चक्रित होता है, जो देश के इलेक्ट्रॉनिक कचरे के वार्षिक उत्पादन का 2 लाख टन से अधिक है। चलिए टॉप 5 इंडियाज फर्स्ट को हम रिवाइज कर लेते हैं। Where will India's first biomass based hydrogen plant be set up? तो ये जो खोला जाएगा ये खंडवा मध्य प्रदेश के अंदर खोला जाएगा। India's first geological park will be built in which state? तो ये बनाया जा रहा है जबलपुर मध्य प्रदेश के अंदर। India's first graphene innovation centre will be set up in which state? तो ये केरला के अंदर जो है सेटअप किया जाएगा। Which state has become the first state in the country to launch AVGC Center of Excellence? तो ये जो है ये कर्नाटका के अंदर बना है। India's first digital justice clock high court of which state engaged in? तो ये गुजरात के अंदर लगी है।
फोर नंबर क्वेश्चन है, Who will be honored with Japan's highest honor, Supreme Order of the Chrysanthemum? Japan के सर्वोच्च सम्मान Supreme Order of the Chrysanthemum 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा शिंजो आबे को ये जो सम्मान है ये दिया गया है मरने के बाद में। डिटेल से बात करें तो जापानी सरकार ने मरणोपरांत पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे को देश की सर्वोच्च सजावट the collar of the Supreme Order of the Chrysanthemum से सम्मानित करने के अपने फैसले की घोषणा की है। शिंजो आबे युद्ध के बाद के संविधान के तहत सम्मान पाने वाले चौथे पूर्व प्रधानमंत्री होंगे। उनसे पहले पूर्व प्रधानमंत्रियों में शिगेरू योशिदा, इसाकू सातो और यासुहिरो नाकासोन को सम्मान, जो ये सम्मान है, इससे सम्मानित किया गया था। विशेष रूप से जापान के सम्राट मीजी ने अठारह में Grand Collar of the Order की शुरुआत की थी। बाद में 1888 में इसमें कॉलर ऑफ द ऑर्डर जोड़ा गया और अपने यूरोपीय समकक्षों के विपरीत जापान को मरणोपरांत ये पुरस्कार देने का अधिकार है। टॉप फाइव अवार्ड्स को हम रिवाइज करें। Which Indian woman has been awarded Ayurveda Ratna Award 2022 by UK Parliament? तो ये किसे मिला है? तनुजा नेसारी को दिया गया है। Which Indian young woman entrepreneur has won Times Business Award 2022? तो ये जो अवार्ड है ये मिला है रश्मि साहू को। Which Indian has been honored with the prestigious Humboldt Research Award 2022? तो ये इंद्रजीत सिंह को मिला है। Which Indian has been awarded the British Honorary Award Commander of the Order of the British Empire 2022? तो ये मिला है अजय पिरामिल को। Who has been honored with the World Food Prize 2022? तो ये दिया गया है सिंथिया रोसेनविक को। फाइव नंबर क्वेश्चन है, Who has launched the platform to platform initiative to promote agriculture trade? कृषि व्यापार को बढ़ावा देने के लिए प्लेटफॉर्म टू प्लेटफॉर्म नामक पहल को किसने शुरू किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये नरेंद्र सिंह तोमर के द्वारा शुरू किया गया प्लेटफॉर्म है, ये इसका करेक्ट आंसर होगा। बेंगलुरु कर्नाटक में राज्य कृषि और बागवानी मंत्रियों के सम्मेलन की पूर्व संध्या पर केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री श्री नरेंद्र सिंह तोमर ने राष्ट्रीय कृषि बाजार के तहत प्लेटफॉर्म ऑफ प्लेटफॉर्म्स का जो अनावरण है ये किया गया है। कुल 1018 किसान उत्पादक संगठनों को 37 करोड़ रुपए से अधिक का इक्विटी अनुदान मिला, जिससे 3.5 लाख किसानों को मदद मिलेगी।
पीओपी की बदौलत किसान अब अपने राज्यों के बाहर के बाजारों तक आसानी से पहुँच सकेंगे। पीओपी कई प्लेटफॉर्मों से इकतालीस सेवा प्रदाताओं को कवर करता है, जो व्यापार, गुणवत्ता, आश्वासन, where housing, fintech, market intelligence और परिवहन इत्यादि जैसी मूल्य श्रृंखला सेवाएँ प्रदान करते हैं। Union minister of agriculture and farmer welfare कौन है? तो ये है Shri Narendra Singh Tomar. Chief minister of Karnataka तो ये है Shri Basavaraj Bommai. Union minister of chemicals and fertiliser तो ये है doctor Mukesh Mandaviya. Union minister of state for agriculture and farmers welfare तो ये है Mrs Shobha and mister Kailash Chaudhary. Six number question है, Which electrical company has launched India's first indigenous manufactured lithium ion cell NMC 2170? Bharat के पहले स्वदेशी निर्मित लिथियम आयन सेल NMC 2170 को किस इलेक्ट्रिक कंपनी ने लॉन्च किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये ओला इलेक्ट्रिक जो कंपनी है इसके द्वारा लॉन्च की गई है। 20 का करेक्ट आंसर है। ओला इलेक्ट्रिक ने देश की पहली स्वदेशी रूप से विकसित लिथियम आयन सेल का अनावरण किया है। बेंगलुरु स्थित दो पहिया निर्माता अपनी चेन्नई स्थित गीगा फैक्ट्री से 2023 तक सेल एनएमसी 2170 का बड़े पैमाने पर उत्पादन शुरू करेगा। विशिष्ट रसायनों और सामग्रियों का उपयोग सेल को किसी दिए गए स्थान में अधिक ऊर्जा पैक करने में सक्षम बनाता है और सेल के समग्र जीवन चक्र में भी सुधार करता है। ओला दुनिया के सबसे उन्नत सेल अनुसंधान केंद्र का निर्माण कर रही है, जो हमें तेजी से विस्तार और नवाचार करने और दुनिया में सबसे उन्नत और किफायती ईवी उत्पादों को गति के साथ बनाने में ये सक्षम बनाएगा। सेवन नंबर क्वेश्चन है, Who has launched the book Connecting Through Culture? Connecting Through Culture नामक पुस्तक किसने लॉन्च की है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये डॉक्टर एस जयशंकर के द्वारा लॉन्च की गई बुक है। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने नई दिल्ली भारत में सुषमा स्वराज भवन में भारत की सॉफ्ट पावर ताकत के विभिन्न पहलुओं पर निबंधों का संकलन कनेक्टिंग थ्रू कल्चर लॉन्च की है और मंत्री ने पुस्तक को कूटनीति में अच्छे पुलिस वाले के रूप में वर्णित किया और कहा है कि इसका उपयोग दूसरों को भारत के साथ काम करने के लिए प्रोत्साहित करने के लिए किया जा सकता है, क्योंकि ये भारत के बारे में आराम पैदा करता है। ये भारत के विभिन्न पहलुओं को लेता है और कुछ हद तक ये भारत के विभिन्न पहलुओं से परिचित कराता है।
भारत को समझने, भारत की सराहना करने और कई मायनों में भारत को महत्व देने में संकलन कई मायनों में एक बहुत ही उल्लेखनीय योगदान है। टॉप बुक्स को हम रिवाइज करें। The founders the story of people जो बुक है ये जिम्मी सोनी के द्वारा लिखी गई है। द मिलेनियल योगी जो बुक है दीपम चटर्जी के द्वारा लिखी गई है। A nation to protect book Priyam Gandhi Modi की बुक है। Fight flight of a labouring child जो बुक है, ये जो बुक है ये मिथिलेश तिवारी के द्वारा लिखी गई है। The great tech game book Aniruddha Suri की बुक है। A history of Shri Niketan book Uma Das Gupta के द्वारा लिखी गई है। A little boy of India जो बुक है रस्किन बॉन्ड के द्वारा लिखी गई है। इंटोमिटेबल जो बुक है ये अरुंधति भट्टाचार्य के द्वारा लिखी गई है। और जो ममता बियॉन्ड 2021 जो बुक है ये जयंत घोष के द्वारा लिखी गई है। एट नंबर क्वेश्चन है, who has topped the India ranking 2022? India ranking 2022 में कौन शीर्ष पे रहा है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा आईआईटी जो मद्रास इंस्टीट्यूट है ये सबसे टॉप पे रहा है, इसका करेक्ट आंसर है। Union educational minister Dharmendra Pradhan ने नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क जो रैंकिंग है इसको जारी किया है और इस बार इसका जो है सेवेंथ एडिशन था। और इसके अंदर जो Indian Institute of Technology Madras है ये भारत में उच्च शिक्षा के लिए सबसे अच्छा संस्थान है। और इसके बाद भारतीय विज्ञान संस्थान जो बेंगलोर है ये रहा है। शिक्षा मंत्रालय के N I R F ranking show का जो नवीनतम इस बार संस्करण है, national institutional ranking framework ranking categories की बात करें तो इसके अंदर होती है overall category, pharmacy college, top medical colleges, top management colleges और college of engineering. Nine number question है, where has the meeting of the BIMSTEC expert group on cooperation in cyber security started? Cyber सुरक्षा में सहयोग पर बिम्स्टेक विशेषज्ञ समूह की बैठक कहां पर शुरू हुई है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये न्यू दिल्ली के अंदर स्टार्ट हुई है, बीस का करेक्ट आंसर है। भारत सरकार के राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद सचिवालय के द्वारा नई दिल्ली में साइबर सुरक्षा सहयोग पर बिम्स्टेक विशेषज्ञ समूह की दो दिवसीय बैठक आयोजित की जा रही है। और बिम्स्टेक विशेषज्ञ समूह बिम्स्टेक क्षेत्र में साइबर सुरक्षा चिंताओं को दूर करने के लिए एक कार्य योजना तैयार करेगा। जैसा कि मार्च 2019 में बैंकॉक में आयोजित बिम्स्टेक राष्ट्रीय सुरक्षा प्रमुखों के सम्मेलन के दौरान सहमति हुई थी।
साइबर सुरक्षा के राष्ट्रीय समन्वयक लेफ्टिनेंट जनरल राजेश पंत बैठक की अध्यक्षता करेंगे और बांग्लादेश, भूटान, भारत, म्यांमार, नेपाल, श्रीलंका और थाईलैंड के प्रतिनिधि भी मौजूद रहेंगे। प्रत्येक प्रतिनिधि एक अलग सरकारी एजेंसी से साइबर सुरक्षा विशेषज्ञ होता है। टेन नंबर क्वेश्चन है, in which state the first case of monkey pox virus has been found in India? Bharat में मंकी पॉक्स वायरस का जो पहला मामला है ये किस राज्य में पाया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये केरला के अंदर पाया गया है। ए इसका करेक्ट आंसर है। संयुक्त अरब अमीरात से केरल लौटे एक व्यक्ति में बीमारी के लक्षण विकसित होने के बाद भारत में मंकी पॉक्स के पहले मामले की जो पुष्टि है ये हुई थी और उसके नमूने पुणे के नेशनल वायरोलॉजी इंस्टीट्यूट में भेजे गए, जिसमें बीमारी की पुष्टि हुई और ये पहली बार उन्नीस सौ अट्ठावन में बंदरों के अंदर पाया गया था। मंकी पॉक्स एक वायरल जूनेटिक बीमारी है जिसमें चेचक के समान लक्षण होते हैं, हालाँकि ये ज्यादा गंभीर नहीं होता है। वायरस किसी अन्य संक्रमित व्यक्ति या जानवर के निकट संपर्क के माध्यम से फैलता है और घावों, शरीर के तरल पदार्थ, श्वसन बूंदों और दूषित सामग्री जैसे बिस्तर से ये फैलता है। लक्षणों में बुखार, सिर दर्द, मांसपेशियों में दर्द और पीठ दर्द, सूजी हुई लिम्फ नोड्स, ठंड लगना, थकावट और चकत्ते जो चेहरे पर, मुंह के अंदर और शरीर के अन्य हिस्सों पर मुहासे या छाले जैसे दिख सकते हैं। जैसे ही संक्रमण तीव्र हो जाता है, शरीर पर लाल घाव दिखाई देंगे और खुजली जैसी चिकन पॉक्स शुरू हो जाती है और उष्मायन अवधि 5 से 21 दिनों तक ये चलती है। चलिए कल के जो एमसीक्यू है उन्हें हम रिवाइज कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, भारत में बांग्लादेश के नए उच्चायुक्त कौन नियुक्त हुए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है मोहम्मद मुस्तफिजुर रहमान हुए हैं। ए इसका करेक्ट आंसर होगा। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, विश्व आर्थिक मंच के द्वारा जारी ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2022 में भारत विश्व में कौन से स्थान पे रहा है? तो जो भारत है ये इस बार 146वें स्थान पे रहा है। सॉरी, भारत इस बार जो रहा है ये 135वें स्थान पे रहा है। 20 का करेक्ट आंसर है। जो टोटल कंट्रीज की जो संख्या थी ये थी 146 और भारत की जो पोजीशन है ये 135वें स्थान पे रहा है। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, भारतीय अंतरिक्ष स्टार्टअप अग्निकुल कॉस्मोस ने भारत के पहले three D printed rocket engine कारखाने का जो उद्घाटन है ये कहाँ पर किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये चेन्नई के अंदर किया गया है। 20 का करेक्ट आंसर होगा।
फोर नंबर क्वेश्चन है, अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा ने किस टेलीस्कोप की मदद से ब्रह्मांड की सबसे गहरी और सबसे रंगीन छवि की तस्वीर ली है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये जो है, यह है James Webb space telescope, D इसका करेक्ट आंसर होगा। फाइव नंबर क्वेश्चन है, छात्रों को रोज़गार के अवसर प्रदान करने के लिए किस राज्य और केंद्र शासित प्रदेश ने यूनिसेफ के साथ करियर जागरूकता सत्र नामक नई पायलट परियोजना शुरू करने के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है दिल्ली सरकार के साथ में ये हुआ है, बीस का करेक्ट आंसर है। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, अंडर ट्वेंटी एशिया कुश्ती चैंपियनशिप 2022 में भारत ने कितने पदक जीते हैं? तो भारत ने 22 जो पदक है ये जीते हैं। सेवन नंबर क्वेश्चन है, भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण ने आधार धारकों की पहचान करने के लिए किस नाम से एक नया मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो ये किया गया है आधार फेस आरडी के नाम से। सी इसका करेक्ट आंसर है। एट नंबर क्वेश्चन है, the McMahon line a century of discord नामक पुस्तक को किसने लिखा है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये जो बुक है ये जनरल जे जे सिंह के द्वारा लिखी गई है। सी इसका करेक्ट आंसर है। नाइन नंबर क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी इतिहास में लगातार सबसे ज्यादा मैच जीतने वाले कप्तान कौन से बन गए हैं? तो ये बन गए हैं रोहित शर्मा। बीस का करेक्ट आंसर होगा। टेन नंबर क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने अर्न विथ लर्न योजना को शुरू किया है? तो ये किया है त्रिपुरा गवर्नमेंट ने। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। और ये था 16 जुलाई का StudyGlows क्वेश्चन। किस राज्य सरकार ने गर्भवती महिलाओं के लिए विशेष देखभाल अभियान आंचल शुरू किया है? तो ये शुरू किया है राजस्थान गवर्नमेंट के द्वारा। ए इसका करेक्ट आंसर होगा। और ये है आप लोगों के लिए आज का StudyGlows क्वेश्चन। जल स्रोतों को साफ सुथरा एवं प्लास्टिक मुक्त बनाने के लिए पुनीत सागर अभियान किसने शुरू किया है? तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको सारे क्वेश्चन क्विज के फॉर्मेट में अवेलेबल हो जाएँगे और इस लेक्चर की pdf भी आपको यहाँ मिल जाएगी। I hope आपको सेशन पसंद आ रहा होगा। अगर पसंद आ रहा है तो आप इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं हम एक नए सेशन के साथ में।